हेलो फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक है बच्चों में टाइफाइड बुखार होना, टाइफाइड के लक्षण, इसके क्या कारण हैं और क्या घरेलू उपाय हैं। तेज़ बुखार हल्के बुखार से शुरू होकर बाद में तेज़ बुखार आ जाता है। ये बुखार उतरता नहीं है। पेट खराब होना, टाइफाइड होने पर बच्चे के पेट में तेज़ दर्द और बुखार के साथ दस्त भी हो सकते हैं। भूख कम लगना, बच्चे के गले में खराश के साथ भूख लगने की शिकायत हो सकती है। टाइफाइड को मियादी बुखार या मोती जरा भी कहा जाता है। बच्चों में टाइफाइड बुखार जीवाणुक इन्फेक्शन की वजह से होता है। ये संक्रमित के, संक्रमित मल से दूषित भोजन खाने, पेय पीने से फैलता है। इसके लक्षण एक या दो हफ़्ते के अंदर दिखाई देना स्टार्ट हो जाते हैं। चार सप्ताह इससे लंबे समय तक बने रह सकते हैं। ज़्यादा बुखार तीन दिन से ज़्यादा समय तक रह सकता है। दिन के बढ़ने पर तेज़ होता है, सुबह कम हो जाता है। अनकंफर्टेबल महसूस करना, स्वस्थ ना लगना, पेट में दर्द, जीभ पर परत सी जमा होना, सिर दर्द, कब्ज या दस्त। एक हफ़्ते के बाद छाती पर गुलाबी रंग के निशान आ सकते हैं। इनको देख पाना मुश्किल हो सकता है। टाइफाइड इन्फेक्शन दो से पाँच साल के बच्चों में अधिक होता है, छोटे बच्चों को भी हो सकता है। टाइफाइड बुखार के ये लक्षण थे। अगर आपको ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं तो आप डॉक्टर से संपर्क करिए। टाइफाइड एंटीबायोटिक दवाई से भी ठीक किया जा सकता है। अब बच्चे को अगर टाइफाइड के कोई से भी लक्षण दिखते हैं तो आप डॉक्टर को ज़रूर बताइए और उसको एंटीबायोटिक दवा ज़रूर दिलवाइए जिससे उसका टाइफाइड बुखार को ठीक किया जा सके। टाइफाइड बुखार से बचने के क्या उपाय हैं? टाइफाइड बुखार से बच्चों को बचाने के लिए दो तरह की वैक्सीन होती है। पहले तरह की वैक्सीन में इंजेक्शन दिया जाता है, ये दो साल से ऊपर के बच्चों को दिया जाता है। दूसरी तरह की वैक्सीन में चार गोली दी जाती है जो अल्टरनेट डोज में बच्चों को खिलाई जाती है। तो अगर बेबी को ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप वैक्सीनेशन ज़रूर करवाइए, टेबलेट ज़रूर दीजिए ताकि बच्चे को टाइफाइड बुखार से बचाया जा सके। अक्सर टाइफाइड ज़्यादा बिगड़ने पर हालात बहुत गंभीर हो जाते हैं, बच्चे की जान बचानी मुश्किल हो जाती है। बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थ दें, अधिक मात्रा में फलों का रस और सब्जियाँ और सूप दें, दूध और उससे बने आहार दें। बच्चे को मीठा ज़रूर खिलाएँ जिससे उसकी आंतों को आराम मिल सके। आपको लिमिटेड मात्रा में ही बच्चे को मीठा खिलाना है। तले भुने अधिक मिर्च मसाले वाले भोजन बच्चे को बिल्कुल भी ना दें। गैस बनने वाले आहार भी बच्चे को ना दें, इससे पेट की शिकायत हो सकती है। स्वच्छता से बना हुआ खाना ही बच्चे को खिलाएँ। बच्चे को टाइफाइड बुखार होने पर आप उसको हल्के और ढीले कपड़े पहनाएँ। केला, पपीता, शकरकंद, खड़े अनाज, चावल, मक्का बच्चे को ना दें, ये भी पचने में काफ़ी दिक्कत दे। बच्चे के हर आहार में कुछ प्रोटीन, दाल, बीन्स, राजमा, अंडे, चिकन, मछली, कम वसा वाले आहार आप शामिल कीजिए। डेयरी उत्पाद, दही, पनीर, चीज़ भी आप बच्चे को दे सकते हैं। अलग अलग तरह के फल, सब्ज़ियाँ बच्चे को जिससे विटामिन्स मिल सके, आप ज़्यादा से ज़्यादा वो दें और बाहर के खाना खिलाने से बेबी को ज़रूर बचाएँ। पानी को भी उबाल कर उसे ठंडा करके बच्चे को पिलाएँ। जो भी फल या सब्ज़ी आप खाते या बनाते हैं, बेबी को उन्हें अच्छे से धोकर दीजिए ताकि कीटाणु ना जा सकें। बेबी को एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच शहद मिलाकर पिलाइए, इससे बेबी का इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा, उसको रोगों से लड़ने की क्षमता मिलेगी। अगर बच्चा शहद वाला दूध नहीं पीता है तो आप हल्दी वाला दूध दे सकते हैं। अगर बेबी हल्दी वाला और शहद वाला दोनों ही दूध नहीं पीता है तो आप सादा दूध उसको गर्म करके ठंडा करके बेबी को पिलाइए, उसे तरल पदार्थ दीजिए। आप बेबी के साथ ज़बरदस्ती बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि बुखार के दौरान बच्चों का मन खाने में बिल्कुल भी नहीं रहता है, तो आप उन्हें थोड़ा थोड़ा करके खिलाइए, तरल पदार्थ दीजिए। ज़्यादा फीडिंग अगर आप फीडिंग करवाते हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा फीडिंग करवाएं। फार्मूला मिल्क देते हैं तो वो भी आप समय समय से थोड़ी थोड़ी मात्रा में दीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। चैनल पर हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you watching this video. कुछ क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट्स में पूछ सकते हैं।